हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Tomato Chilli Rice, जिसके लिए मैंने लिया है थ्री टेबलस्पून ऑयल। आज मैंने ऑयल डाला है मस्टर्ड ऑयल। इसको मैं अच्छी तरीके से पका लूँगी, जिससे इसकी स्मेल उड़ जाए। आप कोई और सा भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर मैं इसके अंदर डालूँगी कुछ खड़े मसाले, जैसे कि मैंने डाला है एक तेज पत्ता, एक दालचीनी, सात से आठ काली मिर्च, एक चक्री फूल, तीन हरी इलायची, चार से पाँच लौंग, दो टेबलस्पून जीरा। मैं इसको इसके अंदर डाल दूँगी और अच्छी तरीके से इसको भून लूँगी, जिससे तेल के अंदर एक अच्छी सी स्मेल आ जाए। और फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ टमाटर, जो कि मैंने लिए हैं पाँच से छः, और उसको मिक्सर में हल्का दरदरा मैंने पीस लिया था। ये देखिए, आपको अच्छी तरीके से इसको मिक्स करके पका लेना है और फिर इसको ढक लेना है। इसको आप 10 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर ढक दीजिए। ये देखिए, मैंने 10 मिनट के बाद इसको खोल दिया है और ये इसका पानी सारा सूख चुका है। अब मैं इसके अंदर डालूँगी कुछ मसाले, जैसे कि नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट, कश्मीरी लाल मिर्च वन टीस्पून, लाल मिर्च टू टीस्पून, धनिया पाउडर वन टेबलस्पून। हम इसको अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, आपको अच्छी तरीके से इसको भून लेना है। इसको तब तक भूनना है जब तक इसका ऑयल ना रिलीज हो जाए। ये देखिए, मेरा अब ऑयल रिलीज हो चुका है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पाँच से छह हरी मिर्चें काट कर। फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वन कप दही। ये देखिए, मैंने इसको अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लिया है और इसको जब तक मिक्स करना है जब तक इसके लम्स ना खत्म हो जाएँ। और आप इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। मैंने आज नहीं किया है, उससे और अच्छा टेस्ट आएगा। मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो ग्लास चावल का। ये देखिए, और अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। और फिर मैं इसके अंदर डालूँगी पानी। आप अपने अकॉर्डिंग पानी डाल लीजिए, क्योंकि हर एक चावल का अलग रेशियो होता है।
ये देखिए, मैंने पानी इसके अंदर डाल के अच्छी तरीके से इसको पका लिया है। ये देखिए, अब मैं इसको बंद कर दूँगी और स्लो फ्लेम पर रख दूँगी 15 से 20 मिनट के लिए। अब मैं ले रही हूँ नॉन स्टिक पैन, जिसके अंदर मैंने डाला है वन टेबल स्पून ऑयल और मैं दो से तीन शिमला मिर्च को मैंने चॉप करके रख रखा है। और ये देखिए, मैं अपनी शिमला मिर्च इसके अंदर डाल दूँगी। ये देखिए, अच्छी तरीके से मुझे इसको मिक्स कर लेना है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक। नमक इसके अंदर कम ही डालना है, शिमला मिर्च जितनी डाली है उसके अकॉर्डिंग ही आपके, आपको नमक डालना है इसके अंदर। और ये देखिए, पाँच मिनट में मेरी शिमला मिर्च अच्छी तरीके से भुन चुकी है। इसके बाद मैं इसके अंदर डाल, डालूँगी अपनी सारी शिमला मिर्च। ये देखिए, बीस मिनट के अंदर मेरा ये चावल बन के तैयार है। एकदम खिले खिले मेरे चावल बने हैं। और फिर मैं अपनी सारी शिमला मिर्च इसके अंदर डाल दूँगी। और आपको इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। ये देखिए, मेरा Tomato Chilli Rice बिल्कुल तैयार हो चुका है और चावल बिल्कुल खिले खिले बने हैं। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत जल्दी भी बन जाता है और बहुत अच्छा लगता है ये खाने में और बच्चे ये बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। ये देखिए, कितना अच्छा मेरा चावल बन चुका है। और शिमला मिर्च जब आप भूनें तो एक बात का ध्यान दें कि ये बिल्कुल क्रंची ही रहनी चाहिए। ये देखिए, मैंने डिश आउट कर लिया है। अगर आपको मेरा ये चैनल पसंद है विश A DISH, तो please leave a comment, subscribe, like and share. Thank you.